सागरमाथा से मेरे नन्हे भाइयों बहनों, जय हिंद। इस समय दोपहर के एक बजकर सात मिनट हुए हैं। मैं सागरमाथा पर खड़ी हूँ। यह हिमालय की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट का नेपाली नाम है। जब मैं पाठशाला में पढ़ती थी तब अपने गांव की पहाड़ियों पर दौड़कर चढ़ जाती थी। बचपन से ही मुझे पहाड़ों पर चढ़ना अच्छा लगता था। यह सन उन्नीस सौ चौरासी की बात है। तब एवरेस्ट पर चढ़ाई के लिए मुझे चुना गया था। उस दिन मैं ढेर सारी उमंग से भर गई थी। पहली बार महिलाओं को एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का अवसर मिला था। इस दल में मेरे साथ छह महिलाएं और भी थीं। हमारा दल धीरे-धीरे हिमालय पर चढ़ने लगा। रास्ते की कठिनाइयों के कारण मेरे कई साथी पीछे छूट गए। एवरेस्ट शिखर पर आखिरी चढ़ाई करने वाले दल में मैं अकेली महिला बची थी। 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को सुबह साढ़े पांच बजे मैं अपने तंबू से पूरी तरह तैयार होकर बाहर निकली। मैं शेरपा अंगदोरजी के संग अपने लक्ष्य की ओर बढ़ने लगी। दोपहर को करीब एक बजे मैं हिमालय के सबसे ऊंचे शिखर पर पहुंच चुकी थी। मैंने सबसे पहले ईश्वर को धन्यवाद दिया और सागरमाथा को चूमा। मैं मां दुर्गा की एक तस्वीर भी अपने साथ ले गई थी। मैंने उसे वहां रखा और प्रार्थना की। अपने माता-पिता के आशीर्वाद से ही मैं एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ सकी। मैं भारत की पहली महिला बनी जिसने एवरेस्ट चोटी पर विजय प्राप्त की थी। मेरे बाल मित्रों, जीवन में आप तब तक आगे बढ़ते रहिए जब तक कि आपको मनचाहा लक्ष्य प्राप्त न हो जाए। अच्छा, अब बस करती हूँ। आपकी बड़ी दीदी बछेंद्री पाल।